जैहिन सातियों आप से भी का स्वागत है आपके यूटूब चैनल study with मूलेंदर पर तो फ्रेंड्स आप से भी देख पारे होंगे D.I.D. टायर या टियर फर्स्ट रिय एक्जाम किसके लिए है इस वीडियो में सारी जानकारी देने वाले हैं कि छात्रों या students का यहां पर admit card नहीं लिकल रहा है वो सारी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है बहुत सारे student कमेंट करके पूछ रहे थे कि sir हमारा admit card नहीं निकल रहा है तो उसका क्या reason है किन-किन center का यहां पर admit card जारी किया गया है और किन-किन student का यहाँ पर admit card निकल रहा है वो सारी detail हम इस वीडियो में आपको देने वाले हैं तो friends आपको इस वीडियो के last में एक surprise मिलने वाला है तो वो surprise आपके लिए काफी महत पून है तो वीडियो को last तक जरूर देखें तो चलते हैं बिना किसी time को waste के वीडियो को start करते हैं तो friends मैं इस वीडियो में आप सभी को clear कर देना चाहता हूँ कि किन exam center का यहाँ पर re-exam होने वाला है तो friends मैंने इससे पहले एक वीडियो upload की थी तो साइध आपको उस वीडियो में आपका जो doubt था वो clear नहीं हो पाया था तो मैं इस वीडियो में आपको doubt clear कर देता हूँ तो friends आपका जो exam हो वो 23 October को यहाँ पर di-do करा रही है तो जिन भी student का exam छूट गया था वो यहाँ पर center दिये गए हैं तो किन-किन center का यहाँ पर exam फिर से यानि कि कराया जा रहा है तो जिन student का यहाँ पर exam छूट गया था वो थे आपका जैपुर का एक center केवल एक ही center जैपुर के केवल एक ही center का exam यहाँ पर कराया जा रहा है तो date का 30 सितंबर का जो date है उस date का यानि कि 30 चितंबर को जिन भी student का यहाँ पर exam postponed हो गया था है किसी वज़े से वो exam नहीं दे पाये थे उनका जो center यदि ये दिया गया हो इस center से ब्लॉंग करते हो वो student तो उनका exam जो है new center उनका ये दे दिया गया है यहाँ पर आप से भी देख पा रहे होगे तो उनका admit card जार किया गया है तो आप यदि आपका exam पहले यहाँ पर इस exam center पर था तो आप का admit card अविश्य निकलेगा तो आप अपने admit card निकाल लिया होगा जिन student का है जो नहीं निकाल पाये तो उनका निकल जाएगा तो केवल 30 सेतंबर का जो exam था उस वाले center की अब बात कर लेते हैं NAST की गोवा के कौन सा center है गोवा का भी एक ही center था जो की 28 तारिक और 29 तारिक दोनों के जो postpone कर दिये गए थे इनके या exam किसी वज़े से नहीं दे पाये थे वो student तो उनका केवल यदि इस exam center पर exam था तो उनका जो नया exam center है वो यहाँ पर दे दिया गया है तो आप देख सकते है तो केवल उनी student के यहाँ पर admit card निकलने वाले हैं तो यह आप अपने admit card में देख सकते हैं कि पहले वाले जो admit card में था आपका exam center कहाँ पर रखा गया था और किस date को था तो यदि आप इस exam center से belong कर रहे हैं यानि कि आपका exam center यहाँ पर पढ़ने वाला था और अब जो आपक आपका admit card निकल गया होगा या निकाल लोगे आप तो friends अब बात कर लेते हैं nest दिल्ली का कौन से center के तो old center दिल्ली का यह था जैसा कि आप से भी आपर देख पा रहे हैं केवल 30 सितंबर का exam यहाँ पर cancel हुआ था या कुछ student नहीं दे पाई से केवल 30 सितंबर का यहाँ पर re पबात करते हैं देहरादून का देहरादून के all center देहरादून के जितने भी center थे सभी का exam 28-29 तारिक वालों का 28-29 वालों का सभी all center जैनि कि देहरादून में जितने भी center पड़े थे उनका सभी shift का exam वो आप से भी देख पा रहे होंगे दिल्ली और other palace पर कराया जाएगा यह इनके तरफ से बोला गया है तो आप से भी देख सकते हैं तो friends shifted कर दिया गया है तो दहरादून वालों का भी यहाँ पर admin card निकल जाएगा हम बात कर लेते हैं और बिलेयर की तो यहाँ पर इनका जो exam center वो यह दिया गया है और friends exam center यहाँ पर यह दिया गया है और जिनका exam 28 सितमबर को था morning shift में only वही candidate यहाँ पर अपना admit card निकाल सकते हैं तो यह आपको द्यानकने वाली बात है और बलास्ट बात कर लेते हैं पटना की तो friends पटना के all center यहाँ पर cancel कर दिये गए या postpone कर दिये गए थे तो उनका जो कौन कौन सी date का exam था 28 और 29 वालों का केवल 28 और 29 वालों के all center यहाँ पर change किये गए हैं तो उनका exam यहाँ पर होने वाला है उनके admit card जारी कर दिये गए हैं तो friends जैसा कि आप सभी को पता है 10 तारिक से आपके admit card website पर open हो चुके हैं तो आप वहाँ से जाकर कर डाउनलोड कर सकते हैं इसके लिए भी मैंने एक वीडियो बनाई है आपको admit card कैसे डाउनलोड करता है तो आप उसे जाकर कर देख सकते है तो friends I hope आप सभी का doubt clear हो चुका होगा तो आपका exam है वो 23 अक्टूबर को होने वाला है 23 अक्टूबर को तो चलिए friends आप सभी को हम इस वीडियो में एक surprise देने वाले हैं तो friends आप सभी के लिए surprise है कि आपको यानि कि कल 20 अक्टूबर से current affair की एक वीडियो morning में मिलने वाली ह तो आप सभी वीडियो को बड़े ध्यान से देखें बहुत important प्रिशन इस वीडियो में हम आपको बताएंगे तो friends हर रोज आपको एक current affair की morning में वीडियो मिलेगी तो friends इस वीडियो को ज़्याद से ज़्याद से शेयर करें जिससे सभी student current affair का love उठा सकें और friends मैंने आप सारे student ऐसे भी है जो सही answer देते हैं तो friends उन सभी के लिए जो question का गलत answer देते हैं और आप सभी के revision के लिए ये current affair काफी महतपूर्ण होने वाली है तो friends यदि आप हमारे channel पर नहीं तो channel को subscribe जरूर कर लें और साथ में bell icon को प्रेस कर लें इससे आने वाली वीडियो का notification मिल सक तो कल से आपका current affair का dose start हो रहा है तो friends वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share करें तो यही आप सभी के लिए surprise था और यदि आप कहें तो एक आपके लिए journal लैवारनेस की भी हम class शुरू कर सकते हैं तो comment करके बताएं इस current affair का time क्या रखा जाए तो चलिए friends मिलते हैं